हेलो एस्पिरेंट्स, तो पिछली वीडियो में हम बात कर चुके हैं कि English क्यों सीखनी चाहिए हमें, वाई टू लर्न English, सीख, ठीक है ना। तो आज हम ये जानेंगे कि English सीखें कैसे, शुरुआत कैसे हो, ठीक है। तो पांच पॉइंट्स मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और ये बहुत रिलेटिव है क्योंकि मेरा खुद का अनुभव है, जिन पॉइंट्स को काम किया मैंने इनके ऊपर, तब जाके मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो जो पहला पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, that is by saying sorry and thank you, ठीक है। यानी आपको, चाहे आप कोई सामान खरीदने जाओ, चाहे आप किसी से मिलो, चाहे आप रिलेशनशिप में कहीं पर भी, ठीक है ना, अगर आपसे गलती होती है तो आप सॉरी बोलेंगे, और अगर आपको कोई चीज़ अच्छी लगती है, कोई आपकी हेल्प करता है, तो आप उसको thank you बोलेंगे। अब बहुत से लोग इसमें ये सवाल पूछेंगे कि अच्छा सॉरी और thank you से English बोलना आ जाएगा, शुरुआत हो जाएगी, ठीक है ना। देखो, एक मानो कि जैसे आप जिम में गए, पहले दिन ही जिम में गए और बोल रहे हो कि यार एक काम करो ना, ये पाँच दस किलो के वेट से मेरा क्या होगा, एक काम करो मेरे को चालीस पचास किलो पहले ही दिन दे दो, उठा लोगे, पर सेकेंड डे आप जिम नहीं जाओगे दोबारा, राइट। तो इसलिए बहुत छोटा सा टर्म है सॉरी और thank you, ठीक है। ये आपके रिलेशनशिप को भी बेटर करेगा और जिससे आप बोलते हो ये वर्ड्स उसको भी अच्छा लगता है। आपने कोई सामान ख़रीदा, ठीक है, आपने उसको पैसे दिए, काम तो अभी भी ख़त्म हो गया, लेकिन आप जब उसको thank you बोलते हो तो उसको दिल से अच्छा लगता है। इंसानियत कहते हैं ना जिसे, उसके नाते आप ये कर सकते हो, समझ गए। तो क्या करना है, आज से इम्प्लीमेंट करना है, आज से ही, कि आप क्या कहेंगे, सॉरी और thank you, ये दो वर्ड अपने डिक्शनरी में ऐड कर लेंगे। पहला पॉइंट समझ आ गया, पक्का, ठीक है। दूसरा point, Google every new word, यानी अगर कोई भी नया वर्ड आपको English का दिखता है तो उसको आपने गूगल करना है। मैं डिक्शनरी नहीं बोल रहा, ध्यान रखना, मैं बोल रहा हूँ गूगल करना है, क्योंकि वहाँ पर गूगल एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन बताता है जो सही है, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैंने बोली प्रोनाउंसिएशन, आपको उसको जो वॉल्यूम का बटन दबा होता लिखा होता है ना वर्ड से पहले, उसको ऑन करके सुनना है, ठीक है, कि उस वर्ड को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है। हमें वोकेबलरी तो बहुत पता है लेकिन प्रोनाउंसिएशन ही नहीं आता। प्रोनाउंसिएशन का भी पुराना प्रोनाउंसिएशन हम बोल देते हैं, तो ये गलत है। क्या बोलते हैं इसे, प्रोनाउंसिएशन बोलते हैं। तो हमें क्या करना है, कोई भी नया वर्ड हमें कहीं से भी मिलेगा उसको गूगल करना है और उसे प्रोनाउंसिएशन उसकी चेक करनी है। समझ आ गया दूसरा पॉइंट, पक्का, ठीक। तीसरा पॉइंट है कि आप उसकी प्रोनाउंसिएशन सीखेंगे, ठीक है। देखो पहला पहला था कि आप सॉरी और thank you बोलेंगे, दूसरा था नए वर्ड को गूगल करेंगे, तीसरा था आप उसकी प्रोनाउंसिएशन सीखेंगे। तीन वर्ड्स हो गए क्लियर, तीन चीज़ें हो गई। चौथी है कि आपको अपने एटमॉस्फेयर से सीखना है। अब एटमॉस्फेयर क्या होता है, जहाँ आप रहते हैं, ठीक है, उसके आसपास कुछ दुकानें होंगी जिनके नाम बहुत अच्छे अच्छे होते हैं, ठीक है। जैसे आप किसी अगर सलून के बाहर से जाते हो तो उसका नाम लिखा होता है मेक ओवर, ठीक है, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है पैरामाउंट, प्रूडेंस, ठीक है, तो ये सारे आप क्या कर सकते हैं, अपने एटमॉस्फेयर से भी बहुत सारे नए वर्ड सीख सकते हैं। ठीक है, आप यूट्यूब चलाते हैं, वहाँ पे कोई नया वर्ड मिलता है उसे सीखो। आप सोशल मीडिया कुछ भी यूज़ करते हैं वहाँ से सीखो, यानी जहाँ से भी आप सीख सकते हैं आपको सीखना है। ठीक हो गया। जैसे अब एग्जाम्पल के तौर पे फ्लेयर है, अब आपको पता है फ्लेयर की पेन आती है, ठीक है ना, तो उस फ्लेयर का मतलब नेचुरल टैलेंट से होता है, लेकिन आज तक हमने कभी सोचा ही नहीं कि अच्छा फ्लेयर पेन के नाम का भी कोई मीनिंग हो सकता है। पैरागॉन की चप्पलें आती है, लेकिन पता है पैरागॉन किसको बोलते हैं? कोई ऐसा व्यक्ति जिस जो किसी काम को पहली बार शुरू करता है, अग्रणीय काम करता है। जैसे मैं बोलूँ Gandhi ji is the paragon of non violence, वो अहिंसा के पथ प्रदर्शक थे, पहली बार उन्होंने शुरू किया। तो ये काम करना है, अपनी सराउंडिंग से English को देखो ना, ठीक है ना, नए वर्ड्स को सर्च करो, ये चीज़ कर ली, ठीक है। पांचवा पॉइंट है जो इम्पॉर्टेंट है, न्यूज़पेपर रीड करना, ठीक है। अब कैसे न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, कौन सा पढ़ना चाहिए वो अलग बात है, लेकिन English न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करो, ठीक है। तो ये पांच पॉइंट्स थे जो आपके सामने मैंने डिस्कस किए, और ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। इन सब के बेसिस पे निश्चित रूप से आपकी English इंप्रूव होने लगेगी, ठीक है। तो पांच पॉइंट्स मैं फिर से आपको क्लियर कर देता हूँ। पहला, thank you और सॉरी बोलना है। दूसरा, हर नए वर्ड को गूगल करना है। तीसरा, प्रोनाउंसिएशन गूगल से ही सीखना है। चौथा, अपने एटमॉस्फेयर से, अपने माहौल से जो भी नए वर्ड मिलते हैं उससे सीखना है। पांचवा, English न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करना है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये चीज़ें पसंद आई होंगी। तो thank you so much.